विद्यार्थियों, पॉलिटिकल साइंस की आज की क्लास में आपका स्वागत और अभिनंदन। आज हम BA part two paper one में अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अमेरिकी दलीय प्रणाली, अमेरिकन PARTY SYSTEM, इस विषय पर परिचर्चा करेंगे। सबसे पहले पॉलिटिकल पार्टीज क्या होती हैं? पॉलिटिकल पार्टीज उन लोगों का समूह है जो सामान्य हित के कारण संगठित होकर उन हितों की साधना करने के लिए शासन की शक्ति को अपने हाथ में लेना चाहते हैं। अगर हम डेमोक्रेसी की बात करें तो डेमोक्रेसी जो है बिना पॉलिटिकल पार्टीज के उसका जो सफल संचालन है वो पॉसिबल ही नहीं है। अगर हम अमेरिका की बात करें तो अमेरिका के अंदर दो मेन पॉलिटिकल पार्टीज है, रिपब्लिकन पार्टी और डेमोक्रेटिक पार्टी। ये दोनों ही राजनीतिक दल जो है इनका जो संगठन है वो बहुत व्यापक है, यानी राष्ट्रीय स्तर से स्तर से लेकर राज्य, नगर और काउंटीज तक जो है इनका संगठन फैला हुआ है। ये पर दलों का जो संगठन है वो अत्यंत शिथिल है। और जहाँ तक हम इन दोनों पॉलिटिकल पार्टीज़ की पॉलिसीज़ और प्रिंसिपल्स की बात करें तो ये ऑलमोस्ट सेम ही है। चूँकि दोनों ही पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर जो दलीय अनुशासन है वो बहुत, अ, शिथिल सा है, वो बहुत कम है, इसीलिए ये देखा भी जाता है कि कांग्रेस या राज्य विधानमंडलों के मतदान के समय जो है एक दल के सदस्य अपने विरोधी दल के पक्ष में जो है वो मतदान करते हैं। मैंने आपको बताया कि अमेरिकी राजनीति के अंदर बेसिकली दो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन पार्टी। और चूँकि दोनों ही पॉलिटिकल पार्टीज की पॉलिसीज और प्रिंसिपल्स में जो है ज़्यादा अंतर भी नहीं देखा गया है। जहाँ तक हम अमेरिकन PARTY SYSTEM की विशेषताओं की बात करें तो हम ये पाएँगे कि अमेरिका के अंदर जो पॉलिटिकल पार्टीज़ है उनका जो विकास है वो संविधान के लिखने के बाद हुआ है। बेसिकली अमेरिका के जो संविधान निर्माता थे वो पॉलिटिकल पार्टीज़ के जो थे वो अगेंस्ट में थे और उन्होंने जो है अमेरिकी संविधान में जो है डेलिबेट, डेलिबरेटरी जानबूझकर ही जो है वो किसी भी राजनीतिक दल का जो है वो उल्लेख नहीं किया। लेकिन कालांतर में जो है ये पॉलिटिकल पार्टीज़ जो है आज डेमोक्रेटिक अमेरिकन डेमोक्रेटिक सिस्टम का एक इंपॉर्टेंट अंग जो है वो बन गया है। और इसकी अगर हम शुरुआत की बात करें तो इसकी शुरुआत जो है जॉर्ज वॉशिंगटन के कार्यकाल से ही हो गई थी और तब से लेकर अब तक जो है ये जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं ये अमेरिकन सिस्टम का एक इंपॉर्टेंट पार्ट बन गई है। बेसिकली हम अगर इसकी बात करें तो 1856 में जब दास प्रथा का विरोध हुआ, तब उसके बाद जो गृह युद्ध हुआ, उसके बाद बेसिकली अमेरिका के अंदर दो पॉलिटिकल पार्टीज इमर्ज हुई और ये पॉलिटिकल पार्टीज थी डेमोक्रेटिक और रिपब्लिक। और ये जो द्विदलीय प्रणाली है ये अमेरिकन पॉलिटिकल सिस्टम का एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। अगर हम शुरू से ही देखें तो अमेरिकन पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर दो ही पार्टीज का जो है वो इम्पोर्टेंस रही है। शुरू में उन पार्टीज का नाम फेडरलिस्ट और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक था, लेकिन बाद में जो है बदल, नाम बदलते गए और आज जो वर्तमान समय है उसमें इन दो पॉलिटिकल पार्टीज का नाम है रिपब्लिकन पार्टी और डेमोक्रेटिक पार्टी। इवन कई बार ये कोशिश भी की गई कि कोई तीसरा दल आए, लेकिन उस तीसरे दल ने या अन्य दल ने कभी भी उतनी शक्ति अटेन ही नहीं करी जितनी कि इन दोनों पॉलिटिकल पार्टीज के पास है। मुनरो के शब्दों में जब द्विदलीय व्यवस्था ठीक कार्य कर रही है तो तीसरी या चौथी पार्टी के लिए जो है वहाँ पर कोई भी स्थान नहीं है। विचारधारा संबंधित जो आधारभूत अंतर होते हैं उनका अमेरिकन पार्टीज के अंदर अभाव पाया जाता है। अमेरिकन PARTY SYSTEM की ये सबसे इम्पोर्टेंट विशेषता है कि दोनों ही जो पॉलिटिकल पार्टीज है उनके बीच कोई मौलिक मतभेद नहीं है। अगर हम विदेश नीति के क्षेत्र में देखें तो दोनों ही दल की नीतियाँ जो है मोर और लेस इक्वल है। आंतरिक आंतरिक क्षेत्र में भी अगर हम बात करें तो दोनों ही पॉलिटिकल पार्टीज जो है पूंजी पूंजीवादी व्यवस्था का समर्थन करती है। संघात्मक व्यवस्था के पक्ष में दोनों ही पॉलिटिकल पार्टीज हैं। मतलब दोनों ही पॉलिटिकल पार्टीज ने एक मिडिल वे अपनाया हुआ है। इसीलिए ब्रॉगन कहते हैं कि अमेरिका में राजनीतिक दलों के नाम ऐसे हैं जिनमें अमेरिका के सभी राजनीतिक विचारों की व्यापकता छिपी हुई है और यदि किसी एक दल को एकदम अलग करना हो तो उसमें कोई ऐसी विचारधारा नहीं मिलती उसके बाद में दल में जो उसके बाद के दल में न पाई गई हो। तो कहने का क्या मतलब है कि दोनों ही पॉलिटिकल पार्टीज की जो बेसिक प्रिंसिपल्स हैं वो सेम है।
अमेरिकन पॉलिटिकल PARTY SYSTEM के अंदर जो अन्य विशेषता है कि वहाँ दलीय अनुशासन का प्राय अभाव देखा जाता है। यहाँ दलों की सदस्यों की भर्ती के लिए ना तो कोई निश्चित प्रक्रिया है और ना ही कोई बहुत कठोर अगर हम उसकी बात करें तो अनुशासन वहाँ पर है। वहाँ का ये जो संगठन है अमेरिकन PARTY SYSTEM का, वो बहुत ढीला ढाला संगठन है और विभिन्न राजनीतिक विचारधारा वाले जो लोग हैं वो उसे ज्वाइन कर सकते हैं। अमेरिकन PARTY SYSTEM जो है वो बेसिकली दबाव समूहों का जो उस पर प्रभाव है वो बहुत अधिक है। अमेरिकन दलों पर दबाव गुटों का प्रभाव जो है वो अधिक है और ये जो दबाव गुट है वो अपने स्वार्थ के लिए जो है पॉलिटिकल पार्टीज पर दबाव डालते रहते हैं। ये जो छोटे-छोटे मैंने आपको बताया जो इंटरेस्ट ग्रुप्स हैं वो अपने हितों को पूरा करने के लिए पार्टीज को दबाव डालते रहते हैं और ये जो पार्टीज है वो मोर और लेस एक इंटरेस्ट ग्रुप का भी काम करती है। अमेरिकन पार्टी की PARTY SYSTEM की जो अन्य विशेषता है वो है स्पॉइल सिस्टम या जिसे हम लूट प्रणाली भी कह सकते हैं। इस प्रणाली का मतलब क्या है? इसका मतलब है जब किस जब कोई राजनीतिक दल जीत कर सत्ता में आ जाता है तो उसके जो सहयोगी कार्यकर्ता और समर्थक जो है वो उन्हें जो है वो पॉलिटिकल पार्टीज विभिन्न शासकीय पद पर नियुक्त करती है और उन्हें एक रिवॉर्ड के रूप में जो है नियुक्त करती है, जिसे कि स्पॉइल सिस्टम या लूट प्रणाली भी कहा जाता है। बेसिकली अगर हम कहें तो अमेरिकन PARTY SYSTEM की ये जो है एक आ, मतलब it's not a good thing, जहाँ पर आप अपने ही पार्टी के लोगों को जो है विभिन्न प्रशासकीय पदों में बैठाते हैं। ये स्पॉइल सिस्टम जो है ना तो ब्रिटेन के अंदर जो PARTY SYSTEM है वहाँ नहीं देखा जाता। अगर हम अमेरिकन PARTY SYSTEM की बात करें तो अमेरिकी दल व्यवस्था सर्वव्यापक है। कोई भी क्षेत्र ऐसा नहीं है, चाहे वो संघ हो, राज्य हो, स्थानीय इकाइयाँ हो, काउंटीज हो, जहाँ पर उनका प्रभाव न हो। इनकी व्यापकता के कारण ही दलों को वहाँ की अदृश्य सरकार जो है वो कहा जाता है।
अब सवाल ये उठता है कि ये जो PARTY SYSTEM है कि कि इन, इनका अमेरिकन पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर क्या इम्पोर्टेंस है। देखो, अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं पर भी पॉलिटिकल पार्टीज का उल्लेख नहीं हुआ, लेकिन इन सब के बावजूद भी मुनरो के शब्दों में संविधान निर्माता ने जिस शिला को अस्वीकृत किया था, आज वह अमेरिकी प्रजातंत्र की आधारभूत शिला बन गई है। बेसिकली अगर हम देखें तो अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने तो वहाँ के जो प्रेसिडेंट का इलेक्शन है उसे इनडायरेक्ट इलेक्शन बनाया है, लेकिन ये अमेरिकी PARTY SYSTEM की ही एक अगर मैं कहूँ तो यूनिकनेस है या एक विशेषता रही है कि उन्होंने अमेरिकन प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन है, जो थ्योरी में तो आज भी अप्रत्यक्ष प्रणाली के द्वारा अमेरिका का राष्ट्रपति चुना जाता है, लेकिन व्यवहार में इन पॉलिटिकल पार्टीज ने मिलकर, इन दोनों पॉलिटिकल पार्टीज ने मिलकर, डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन पार्टीज ने मिलकर इसको जो है व्यवहार में पूरी तरह से डायरेक्ट, अ, जो है कर दिया है। यानी व्यवहार में आज अमेरिका का राष्ट्रपति जनता के द्वारा प्रत्यक्ष चुना जाता है, किंतु सिद्धांततः अभी भी जो संविधान में मेंशन है कि वो एक जो है एक निर्वाचन, अ, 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 कोटा जो है वो उसका निर्वाचन करेगी के द्वारा ही चुना जाता है। इसके बारे में अगर आपको समझना है तो मेरे अमेरिकी राष्ट्रपति का जो निर्वाचन संबंधी जो, अ, लेक्चर है उसमें उसको डिटेल में समझ सकते हैं। यहाँ तो मैं केवल इतना समझाना चाह रही हूँ कि ये जो PARTY SYSTEM है अमेरिकन, अ, पॉलिटिकल सिस्टम में, उन्होंने वहाँ के डेमोक्रेटिक सिस्टम को फंक्शनल बनाया है कि जिस प्रेसिडेंट का इलेक्शन जो कि कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने इनडायरेक्ट करा था उसे भी उन्होंने डायरेक्ट कर दिया। तो उ-, उन्होंने कि-, पूरी तरह से अगर हम बात करें तो डेमोक्रेटिक सिस्टम को फंक्शनल बनाने में अमेरिकन पॉलिटिकल पार्टीज की एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका रही है। अमेरिका ने तो शक्ति पृथक्करण का सिद्धांत अपनाया है। इसके कारण क्या होता है, बहुत बार या कई बार व्यवस्थापिका और कार्यपालिका के अंदर, सॉरी, चूँकि अमेरिका ने शक्ति पृथक्करण का सिद्धांत अपनाया है और व्यवस्थापिका और कार्यपालिका एक दूसरे से स्वतंत्र है, तो कई बार ये देखा गया है कि प्रेसिडेंट जो है वो अलग पॉलिटिकल पार्टी का होता है और, अ, जो वहाँ की कांग्रेस है वो अलग पॉलिटिकल पार्टी की होती है। तो उस स्थिति में जो है व्यवस्थापिका और कार्यपालिका के बीच में कोऑर्डिनेशन बैठाने का जो काम है वो वहाँ की पॉलिटिकल पार्टीज जो है अनौपचारिक रूप से करती हैं।
इसी के साथ साथ अमेरिका की अगर हम बात करें तो एक बहुत बड़ा देश है जहाँ बहुत सारी भाषा, जाति और धर्म के लोग रहते हैं। उन सबको एकता के सूत्र में बांधने का काम भी जो है अमेरिकन पार्टी के द्वारा किया गया है। तो कहने का क्या मतलब है कि अमेरिका के अंदर ये जो वहाँ की पॉलिटिकल पार्टीज़ है वो अमेरिकन पॉलिटिकल सिस्टम का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है और उन्होंने अमेरिकन डेमोक्रेटिक सिस्टम को जो है वो एक कार्य रूप भी प्रदान किया है। जहाँ तक हमने इसकी विशेषताएँ डिस्कस करी तो अमेरिका के अंदर भी ब्रिटेन की तरह ही दो ही पॉलिटिकल पार्टीज़ है, रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक पार्टीज़। लेकिन इन दोनों ही डेमोक्रेटिक पार्टी के अंदर सिद्धांत या पॉलिसीज़ एंड प्रिंसिपल्स की अगर हम बात करें तो ये दोनों ही पॉलिटिकल पार्टीज़ की पॉलिसीज़ और प्रिंसिपल्स मोर और लेस सेम है। उम्मीद करती हूँ कि अमेरिकन PARTY SYSTEM पर दिया गया मेरा आज का व्याख्यान आपको समझ में आया होगा। Thank you.